हेलो दोस्त, कैसे हो सब। आज के इस वीडियो में हम मेनली तीन चीजों के बारे में बात करने वाले हैं। पहला Abhisha Vs Abhiya के बारे में, सेकंड जब बहुत दिन बाद triggered insaan अपने भाई से मिले तो क्या हुआ और बाकी यूट्यूबर्स का इसके ऊपर क्या रिएक्शन था, और तीसरी चीज कल के जासूस elvish yadav, पीपोय और fukra insaan के कंट्रोवर्सी के बारे में। सो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाला है, लास्ट तक जरूर देखना। सो सबसे पहले बात करते हैं Abhisha Vs Abhiya के बारे में। इन दोनों में से किसका बॉन्ड सबसे ज्यादा प्योर है, जिनको नहीं पता उनको बता दे कि अभिषा का मतलब अभिषेक मल्हान और manisha rani की बॉन्डिंग और अभिया मतलब अभिषेक और jiya shankar की बॉन्डिंग। सो इन दोनों में से सबसे ज्यादा किसको लोग पसंद करते हैं, इसको देखने के लिए मैंने इसी zordguy चैनल पे एक पोल रखा था जिसमें मैंने दो नहीं बल्कि चार ऑप्शन दिया था। पहला ऑप्शन था बेबिका और अभिषेक की जोड़ी, दूसरा में आशिका और अभिषेक की जोड़ी, तीसरे में अभिषेक और मनीषा की, और चौथे में अभिषेक और jiya shankar की। अब इसके बाद जो रिजल्ट आया वो एकदम से एक तरफा था। आप देख सकते हो कि सबसे ज्यादा सत्तासी परसेंट लोग अभिषेक और manisha rani की बॉन्डिंग को सेलेक्ट किए हैं। अब आपको ये चीज दिखाने के पीछे मेरे पास एक सॉलिड रीजन भी था। जब fukra insaan हॉस्पिटल के अंदर थे तो उनसे बहुत सारे लोग मिलने जा रहे थे, आ रहे थे। तो उन्हीं में से मनीषा, jiya shankar, बेबिका, आशिका ये सब भी मिलने गई थी। तो हालांकि मैंने सबका न्यूज कवर करके डाला, बट जब मैंने manisha rani और jiya shankar के बारे में बात की और बेसिकली उसमें इतना ही बोला था कि manisha rani और अभिषेक का जिस तरीके का बॉन्डिंग है, मुझे नहीं लगता कि उस तरीके का अभिषेक और jiya shankar के बीच में भी बॉन्डिंग होगा। भले हो सकता है कि वो लोग एक दूसरे को पसंद करते हैं, बट ज्यादातर लोग मनीषा और अभिषेक की ही बॉन्डिंग को पसंद करते हैं। अब इस पे कुछ लोग कमेंट करने लगे कि आप बायस्ड न्यूज दे रहे हैं, आपको jiya shankar पसंद नहीं है इसीलिए आप ऐसा न्यूज दे रहे हैं। सो देखो, आप बात से समझो, माना कि आप अभिषा से ज्यादा अभिया को पसंद करते हो और मैं आपकी ओपिनियन की कदर भी करता हूँ। जो फैक्ट था वही मैंने आपके साथ शेयर किया था। जैसे आप इसे इस तरीके से समझो कि बिग बॉस के अंदर मान लो आप अभिषेक मल्हान को सबसे ज्यादा पसंद कर रहे थे, बट कहीं ना कहीं अभिषेक मल्हान की तुलना में elvish yadav को ज्यादा वोट मिला, जिसकी वजह से वो जीत भी गए। सो सेम चीज यहाँ पे भी लागू होता है। माना कि आप अभिया को ज्यादा पसंद करते हो, बट लोग सबसे ज्यादा अभिषा को वोट कर रहे हैं। सो सेम इसी बेस पे मैंने आपको बताया था कि अभिया की तुलना में अभिषा को कहीं ज्यादा लोग पसंद करते हैं। होप कि अब अभिया के जितने भी सारे फैंस हैं उनको समझ में आ गया होगा और मुझे हेट नहीं दोगे यार। ओके, अब नेक्स्ट बात करते हैं triggered insaan और fukra insaan reunion के बारे में। सो फाइनली सत्तर दिन के बाद triggered insaan और fukra insaan एक दूसरे से मिले और देखा गया कि fukra insaan triggered insaan से मिलने के बाद कुछ हद तक इमोशनल भी हो गए थे। बाकी इसके बाद ये लोग घर पे आए और triggered insaan ये फोटो शेयर की अपने इंस्टाग्राम पे, जिसमें बाकी यूट्यूबर्स के क्या रिएक्शन थे आप देखो। खुद fukra insaan triggered insaan के बारे में बोले मेरा शेर, जासूस किंग लिखे फायर है फायर, हर्ष जी लिखे राम लखन, टोनी कक्कड़ लिखे लव you both, Jai Rana official लिखे भाई हो तो ऐसा वरना अकेला ही ठीक है। बाकी इसके बाद और भी लोगों के रिएक्शन आप चाहो तो पॉज करके रीड कर सकते हो। बाकी इसके अलावा अभिषेक मल्हान अपनी सिस्टर प्रेरणा मल्हान से भी मिल चुके हैं, जैसा कि आप ये फोटोज देख सकते हो और इसके कैप्शन में भी आप पढ़ सकते हो कि प्रेरणा मल्हान लिखी है कि आ गया हुए। सो इन रियल भाई बहनों की बॉन्डिंग आपको कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं सौरभ जोशी के बारे में। तो मान लो कि अगर सौरभ जोशी को बिग बॉस के अंदर जाने का मौका मिलता है तो क्या सौरभ जोशी बिग बॉस करना चाहेंगे या नहीं? इसी चीज को जब एक बंदे ने सौरभ जोशी से पूछा तो उनका क्या रिप्लाई था आप लोग खुद देखो।
चलो next question sing with Saurabh की तरफ से, बिग बॉस में कब जाओगे?
तो गाइज होपफुली हम नेक्स्ट टाइम बिग बॉस में जाएंगे,
अगर इनवाइट आएगा तो हमारे पास।
पक्का। बस सपोर्ट करते रहना, ऐसे ही जरूर जाएंगे बिग बॉस में नेक्स्ट टाइम।
बाकी सौरभ जोशी की शादी कब होगी, पीयूष जोशी की गर्लफ्रेंड का नाम क्या है, इन सब के ऊपर सौरभ जोशी का एक फुल क्यूएनए वीडियो आया है, अगर आप देखना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, अब नेक्स्ट बात करते हैं कल के कंट्रोवर्सी के बारे में। सो बेसिकली कल हुआ क्या था कि जासूस किंग जो कि fukra insaan के एक बहुत अच्छे दोस्त है, वो elvish yadav के लिए एक स्टोरी पोस्ट की है, जिसके अंदर बेसिकली वो यही बोले कि elvish yadav ये कैसा भाईचारा निभा रहे हैं कि जहां हॉस्पिटल के अंदर fukra insaan से सब कोई मिलने आ रहा है, इवन बेबिका जो कि उनसे सबसे ज्यादा झगड़ रही थी वो भी मिलने आ गई, बट elvish yadav या उनके टीम मेंबर जो कि सबसे ज्यादा भाईचारा भाईचारा कर रहे थे वो यहाँ पे आए भी नहीं। अब इसके बाद क्या हुआ कि जब ये बात elvish yadav को पता चला तो elvish yadav इसके रिप्लाई में एक स्टोरी पोस्ट किए, जिसके अंदर वो क्या बोले पहले आप ये देख लो।
गाइस सोशल मीडिया पे एक चीज़ काफ़ी फैल रही है, एक चीज़ नहीं बल्कि काफ़ी चीज़ें फैल रही हैं कि एक तो एक दूसरे को नीचा, कहीं मेरी बुराई कहीं अभिषेक की बुराई, क्या भाईचारा खत्म, ऐसा कुछ नहीं है भाई। और कई लोग एक चीज़ पॉइंट आउट कर रहे हैं कि सब लोग हॉस्पिटल में मिलने गए, आप क्यों नहीं मिलने गए। भाई तुमने देखा होगा मैं इस चार दीवारी में बंद हूँ, अपनी मर्जी से तो मैं बंद रहूंगा नहीं, क्योंकि जहाँ से मैं आया हूँ वो वहाँ से बंद और यहाँ भी बंद, due to security reasons. Bigg Boss वालों ने ही मुझे इधर रखा हुआ है और खास बोला हुआ है कि आप नहीं जा सकते। मेरे को कोई शौक नहीं है, मैंने अभी फ़ोन पे उससे बात भी करी, उसने बोला कि मैं डिस्चार्ज हो गया और उस मैं आज जाने वाला था क्योंकि आज मेरे को कई मीटिंग्स थी सिक्योरिटी के साथ, बहुत सारी चीज़ें मुझे आज करनी थी, बट उन्होंने बोला कि मैं डिस्चार्ज हो गया, मैं दिल्ली जा रहा हूँ। तो मैं, मैं कहा डायरेक्ट वहीं पे मिलूंगा मैं आके, क्योंकि यहाँ पे प्रोटोकॉल्स जो हैं वो फॉलो करने पड़ते हैं। अब सारी चीज़ें मेरे हाथ में नहीं है, तो उस चीज़ को प्लीज़ नेगेटिवली ना लिया जाए और किसी के प्रति कोई हेट ना फैलाई जाए। Thank you.
अब elvish yadav के इस रिप्लाई को देखने के बाद जासूस किंग फिर से एक रिप्लाई किए।
मैंने तो सिंपल से एक छोटी चीज बोली, उसमें हेट लग रही है। और जो ये अ, मसीहा बने हुए हैं भाई, तुम लोग तब कहाँ थे जब सही में ग्रुप बन रहे थे, हेट पड़ रही थी। और वो चीज छोड़ो यार, मेन चीज मैं बात करता हूँ। चलो आप लोगों की वजह से ट्विटर पहुंच गया, रिप्लाई भी आ गया कि भाई कॉन्ट्रैक्ट होता है, ये होता है, वो होता है, चलो मान लिया। भाई दस जने गए हुए हैं, क्या दस में से सबको ही कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है कि भाई कोई नहीं जा सकता? एक बंदा तो जा सकता है भाई, जाके हाल चाल पूछा क्या हाल है। और मेरे को क्या लेना देना भाई, हाल चाल पूछा हो ना पूछा हो, मैं तो सिंपल सी चीज बता रहा हूँ। और सिर्फ ये मिलने तक की बात नहीं है, बहुत सारी बातें हैं और मैंने खुद अपने कानों से सुनी है। मैं औरों की तरह आधी अधूरी बात पे नहीं पड़ता कि यार छोटी सी क्लिप देख ली, ओहो इसने ऐसा बोल दिया, ये बोल दिया। पूरे फैक्ट तक देखता हूँ, पूरी गहराई तक देख के तभी मैं बात करता हूँ भाई।
ऑल्सो इनके अलावा elvish yadav के रिप्लाई में fukra insaan भी रिएक्ट किए एंड वो अपने स्टोरी के अंदर लिखे फुल भाईचारा लव you. सो मेरे ख्याल से fukra insaan या elvish yadav किसी की तरफ से भी भाईचारा खत्म नहीं हुआ है। तो चलो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।